आपका कोई भी विचार आपका नहीं है आपके कोई भी विचार वाकई आपके नहीं है क्रिपिया ये समझे विचार वो चीज है जिसे आप बाहर से जमा की गई जानकारी के आधार पर पैदा करते हैं हर तरह की चीजें आप तक पहुँच रही है जिस तरह से आप अभी सोच रहे हैं ये इस पर निर्भर करता है कि आप कैसे परिवार में पैदा हुए थे आपके माता-पिता कैसे थे आपकी शिक्षा कैसी थी समाज कैसा था समाजिक और धार्मिक स्थिती कैसी थी क्या ये सभी चीज़े नहीं तै कर रही कि आप कैसे सोचते है हाँ या न बिलकुल है न तो आप कैसे कह सकते हैं कि ये आपका विचार है हर तरह के लोगों ने इस पर असर डाला है क्या कोई मुझ में विचार डाल सकता है बिलकुल बिलकुल डाल सकता है अगर आप ये पूछ रहे हैं कि कोई जान बूच कर आप में विचार डालने की कोशिश कर रहा है क्या ये संभव है बिलकुल संभव है लेकिन आप ऐसा सोचना मच शुरू कीजे क्योंकि हर बार जब आप कुछ गलत करेंगे, तो आपको लगेगा कि किसी ने ये मेरे मन में डाल दिया. अगर आप किसी को उसे अपने मन में डालने देंगे, तब भी ये आप की करनी है, है न? हाँ? आप किसी को अपने मन में विचार डालने दे रह이 है, वो भी आपकी करनी है, है न? अरे किसी ने मेरे दिमाग में विचार डाल दिया, इसमें मैं क्या कर सकता हूँ? लोग ऐसा कर रहे हैं, ये हर जगा फैशन बन गया, ये भारत में हुआ करता था. जब भारतिय बहुत सम्रिद्ध हो गए, अगर मैं कुछ करता हूँ भागवान की इच्छा थी, अगर मैं नहीं करता भागवान की इच्छा नहीं थी. ये एक भयंकर धोखा है, लेकिन ये दुनिया में चले जा रहा है. हर चीज जो लोगों के लिए महत्वपूर्ण हैं, वो हर हाल में करेंगे. अगर आप कुछ मांगेंगे, तो वो कहेंगे भागवान की इच्छा. क्या वो कभी ये कहेंगे, भागवान की इच्छा हुई तो मैं रात में खाना खाऊंगा? नई, वो खाएंगे. अगर आप पूछें कि क्या मैं खा सकता हूँ, वो कहेंगे भागवान की इच्छा. तो क्या हम विचार डाल सकते हैं? बिलकुल डाल सकते हैं. वास्तव में हम आपके अंदर पूरी फिलोसिफी डाल सकते हैं, अगर आप चाहें तो. सिर्फ एक विचार ही क्यों? विचारों की एक श्रिंखला, विचारों की एक पूरी जटिल श्रिंखला हम आपके दिमाग में डाल सकते हैं. लेकिन विचार डालने के अलग-अलग तरीके हैं. इसे छुपकर करने के तरीके हैं, इसे करने के सीधे तरीके हैं, तरीके भी हैं जिनमें विचार नहीं डाले जाते आपको एक खास तरीके से सोचने की दिशा में ले जाये जाता है शुद्ध रूप से आपकी खुशाली के लिए ऐसा करने की जरूरत है वरना आप पस खुद को हर जगा बिखेर कर अपना जीवन बिना किसी उदेश शिके बिता देंगे और कहीं नहीं पहुंचेंगे इसे चुपकर करने के तरीकों में कई तरह की गोपनिय कलायं शामिल हैं जिनके द्वारा वह आपके दिमाग में उल्टे विचार डालते हैं जिनसे आप अपनी बर्बादी की दिशा में काम करते हैं इसे करने के सीधे तरीके स्कूल के शिक्षकों जैसे हैं वो आपको लगातार ये बताने की कोशिश करते हैं ये अच्छा है, ये अच्छा है, ये अच्छा है या फिर मार्केटिंग मैनेजर का तरीका कोका कोला यही असली चीज है, यही असली चीज है फिर आप भी कहेंगे यही असली चीज है अगर मैं कहूं असली चीज तो आप कहेंगे कोक ये हर कहीं लिखा है पूरी दुनिया में असली चीज तो ये बस दोहराने से होता है ये सीधा है अगर आप चाहें तो इसे अस्वीकार कर सकते हैं पहले तरीके में अगर आप किसी तरह से असुरक्षित हैं तो आपके पास कोई विकल्प नहीं है ये हर हाल में आपके जीवन में घुसेगा इसे करने का आखरी तरीका तभी काम करेगा जब आप इच्छुक हो आप में खुलापन और ग्रहन शीलता हो वरना जो इनसान आप में उस तरीके के विचार डालने का काम करता है वो ऐसी चीजें करने में रुची ही नहीं लेगा सिर्फ तभी जब आप इच्छुक हैं, खुलापन रखते हैं और एक विशेश दिश्या में जाना चाहते हैं लेकिन आप में किसी ऐसी चीज को थामे रखने के लिए जरूरी द्रड़ता ना हो जो आपके लिए जरूरी है तब आप में एक विचार एक अलग तरीके से डाला जा सकता है तो अगर आप अपने अंदर नकारात्मक विचार डाले जाने की बात कर रहे हैं तो आपको बस इतना करना है कि कोई सरल ध्यान करें जिससे आपका सिस्टम इस तरह से विवस्तित हो जाए कि ऐसी चीजें आपको प्रभावेती ना करें या आप अपने साथ कोई ऐसी चीज रखें जिससे आपके आसपास उर्जाओं का एक कवश तयार हो जाए जिससे ऐसी चीजें प्रभाव न डाल सकें कई तरीके हैं किसी दूसरे व्यक्ति को आपके विचारों पर प्रभाव डालने से रोकने के तो मुझे भी आपमें एक विचार डालने में रुची है एक विचार से कहीं ज्यादा कुछ मैं आपमें एक विस्फोटक डाल सकता हूँ, अगर आप चाहें तो एक बम नहीं, एक विस्फोटक क्या आप जानते हैं कि दोनों में फर्क है? बम पूरी तरह से विनाश लाता है विस्फोटक का कई तरीकों से इस्तेमाल किया जा सकता है अगर आप चाहें, तो मैं एक विस्फोटक डाल सकता हूँ, सिर्फ एक विचार क्यों अगर आप बस बैठें, तो भूम, वो फट जाएगा मैं परमानंद का एक विस्फोट डाल सकता हूँ, अगर आप चाहें तो अगर आप बस अपनी आँखें बंद करें ऐसे कई लोग हैं, अगर वो बस अपनी आँखें बंद करते हैं, तो उनकी आँखें घूम जाती है सिर्फ एक विचार क्यों? विचार एक बुन्यादी चीज है बिल्कुल सतय की चीज है हम आप में उर्चा डाल सकते हैं इस तरह से कि वो आपके जीवन का मार्ग दर्शन करेगी आप चाहें कहीं भी हो, आप चाहें जो भी हो विचारों से बहतर तक्निकें मौजूद है